Hi viewers, welcome back to the channel. आज हमने जिस टॉपिक को डिस्कस करना है दैट इज़ correlative conjunctions. हमने पहले डिस्कस किया था conjunction को, फिर हमने उसकी टाइप्स को पढ़ा था। कंजंक्शन हमारे पास वो वर्ड्स होते हैं जो कि हम यूज़ करते हैं दो वर्ड्स को जोड़ने के लिए, यानी उनको ज्वाइन करने के लिए, या फिर दो फ्रेजेस को जोड़ने के लिए, या फिर इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ने के लिए यूज़ करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ correlative conjunctions, यानी कि ये conjunction की ही टाइप्स टाइप है। Correlative conjunction or paired conjunctions are sets of conjunction that are always used together. इसके बारे में आपने ये चीज़ याद रखनी है कि जो correlative conjunctions होती हैं ये हमेशा पेयर में यूज़ होती हैं, यानी कि दो वर्ड्स होते हैं, यानी कि ये हमेशा पेयर में ही यूज़ होंगी। जैसे जोड़ा होता है, मतलब सॉक्स का पेयर होता है, इस तरह ये भी हमेशा पेयर में ही यूज़ होंगी। और दूसरी चीज़ ये ये यूज़ होती हैं या तो किसी चीज़ के कंट्रास्ट को शो करने के लिए, यानी दो चीज़ों का कंट्रास्ट हो रहा है तो इसके लिए, या फिर उनको कंपेयर करने के लिए यूज़ होती हैं। लाइक कोऑर्डिनेटिंग conjunction, जैसे कि हमने कोऑर्डिनेटिंग conjunction में पढ़ा था, दे जॉइन वर्ड्स, फ्रेजेस और इंडिपेंडेंट क्लॉजेज और similar or equal importance and structure. हमने पढ़ा था कि कोऑर्डिनेटिंग conjunction जो हैं वो दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स को या फिर फ्रेजेस को या फिर इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ती है, लेकिन वो दोनों साइड पे जो है ना सेम होने चाहिए, यानी कि उनका स्ट्रक्चर सेम होना चाहिए। अगर कंजंक्शन के एक तरफ हम नाउन फ्रेज लगा रहे हैं तो दूसरी तरफ भी हमने नाउन फ्रेज ही लगाना है, और अगर एक तरफ हम लगा रहे हैं एडवर्बियल फ्रेज तो दूसरी तरफ भी एडवर्बियल फ्रेज ही होना चाहिए, या एक तरफ हम वर्ब लगा रहे हैं तो कंजंक्शन के आगे दूसरी साइड पे भी हमें वर्ब ही लगाना है। They can only join two elements together, no more. हमने ये पढ़ा था कि जो कोऑर्डिनेटिंग conjunction हैं वो दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स, फ्रेजेस या इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को ज्वाइन करती है, लेकिन यहाँ पे correlative conjunction में क्या होता है कि हम दो चीज़ों के बारे में ही बात करते हैं, तीसरी चीज़ बीच में ऐड नहीं करते हैं। Some of the most common correlative conjunctions are both and. अब जो बहुत ज़्यादा कॉमन correlative conjunction है ना, उनमें हमारे पास सबसे पहले आता है बोथ और एंड। ये आपके पास एक कंजंक्शन है, यानी कि एक पेयर है, जिसमें पहला वर्ड है बोथ और दूसरा है एंड। उसके बाद है either or, जस्ट एज और सो, ये पूरा एक पेयर है। उसके बाद है neither nor, उसके बाद है not but, उसके बाद है not only but also, और लास्ट में हमारे पास whether or और। अब इनको हम लाइन वाइज डिस्कस करेंगे कौन सा आ, कौन सी कंजंक्शन कहाँ पे यूज़ होती है। सबसे पहली है बोथ एंड एंड, यानी कि बोथ और फिर and. We use both and when we want to put emphasis on the two elements that are true in a sentence. अब यहाँ पे हमने क्या देखना है कि हम इन ये जो कंजंक्शन है बोथ और एंड, इसको हम वहाँ पे यूज़ करेंगे जब हमने एम्फेसिस देना है। एम्फेसिस यानी कि ज़ोर देना है किसी बात पे।
और उस बात में सिर्फ दो एलिमेंट्स हैं जो कि सही या ट्रू हैं सेंटेंस के अंदर। We could also use the coordinating conjunction. अब हम, हम इनकी जगह पे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन भी यूज़ कर सकते हैं, बट वो क्या होगा, it does not achieve the same emphatic effect. यानी अगर हम यहाँ पे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन यूज़ कर देंगे इनकी जगह पे, correlative conjunction की जगह पे, तो क्या होगा, वो एम्फेसिस नहीं होगा, जो हम जिस बात पे जोर देना चाह रहे हैं उससे हमें ये नहीं पता लगेगा कि हम कौन सी बात पे जोर दे रहे हैं, कौन सी बात पे हम फोर्स कर रहे हैं कि इस बात पे ज़्यादा तवज्जो दी जाए। जैसे कि नीचे कंपेयर देखें, आप सेंटेंसेस को देखें, आपको समझ आ जाएगी। पहला सेंटेंस है आपके पास, this house is large and cosy. Cosy का मतलब होता है आरामदेह, यानी कि कंफर्टेबल, यानी कि ये घर बड़ा है और कंफर्टेबल भी है। ये हमने नॉर्मली एक बात कह दी। जो वर्ड है लार्ज और कोजी, उसका हमने जोड़ दिया किसके साथ, एंड के साथ, जो कि हमारे पास है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। नेक्स्ट सेंटेंस को देखिए, this house is both large and cosy. लेकिन जब हम कहते हैं ना कि ये घर बड़ा भी है और कोजी भी है, यानी कि ये कंफर्टेबल भी है, बोथ ची-, दोनों चीज़ों के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम एम्फेसिस दे रहे हैं, यानी बात पे ज़ोर भी दे, बात पे ज़ोर दे रहे हैं कि वो बड़ा भी है और दूसरा वो कंफर्टेबल भी है। लेकिन पहले वाले सेंटेंस में हम नॉर्मल इन्फॉर्मेशन दे रहे थे, लेकिन सेकंड वाले सेंटेंस में हम एम्फेसिस कर रहे हैं, यानी कि ज़ोर दे रहे हैं बात पे। Look at the next sentence, she cleaned her room and wash the dishes, यानी कि उसने अपना कमरा साफ़ किया और बर्तन धो दिए, यानी बर्तन धोए। लेकिन जब हम सेकंड सेंटेंस को देख रहे हैं ना, she both cleaned her room, उसने कमरा भी साफ़ किया एंड वॉश द डिशेस, और बर्तन भी धोए, यानी कि अब हम जोर दे रहे हैं इस बात पे कि उसने वो दोनों काम कर लिए। Look at the next sentence, my mother and father are bookworms. Bookworms कहते हैं यानी किताबी कीड़े जो हर वक्त बुक्स ही पढ़ते रहें। तो पहला जो सेंटेंस है उसमें हम नॉर्मली कह रहे हैं कि मेरे मदर और फादर दोनों ही बुक वॉर्म्स हैं, बट जब मैं सेकंड सेंटेंस कहूँ कि both my mother and my father, कि मेरे मदर भी और मेरे फादर भी जो हैं क्या हैं, आर बुक वॉर्म्स, वो दोनों ही किताबी कीड़े हैं। यहाँ पे देखें, in the above example the sentences use both and and are more emphatic. जिन सेंटेंसेस में हमने बोथ और एंड यूज़ किया है वो एम्फेटिक है, यानी कि उसमें हम ज़्यादा जोर दे रहे हैं। नोट यहाँ पे देखिए, however that the both and construction doesn't join independent clauses, only words और फ्रेजेस। अब यहाँ पे आपने इस चीज़ को माइंड में रखना है, ये आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है कि आप जब ये कंजंक्शन यूज़ करेंगे ना बोथ और एंड की, तो आपने क्या करना है, ये सिर्फ इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को नहीं जोड़ती, बल्कि ये सिर्फ वर्ड्स और फ्रेजेस को जोड़ेगी। ये बात याद रखनी है कि जो बोथ और एंड की कंजंक्शन है ये आपके पास सिर्फ वर्ड्स को, दो वर्ड्स को और दो फ्रेजेस को ही जोड़ेगी, ये इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को नहीं जोड़ती।
उसके बाद हमारे पास जो next conjunction that is either or, और we use either or or to present two options. इनको हम क्यों यूज़ करते हैं? जब हमने दो ऑप्शंस पे फोकस करना होता है या उन पे एम्फोसिस करना होता है। और इसमें क्या चीज़ होती है कि हमारे पास लिमिटेड ऑप्शंस होते हैं, यानी कि ऑप्शन हमारे पास दो ही होते हैं, कोई तीसरा ऑप्शन नहीं होता। आप एग्जांपल्स को देखिए, I want to paint the house either white or green, यानी कि मैं घर को पेंट करना चाहता हूँ या तो वाइट या फिर ग्रीन, तीसरा कोई ऑप्शन है ही नहीं। Let's either go swimming or go shopping, चलो चलते हैं कहाँ, या तो स्विमिंग के लिए या फिर शॉपिंग के लिए, दो ही ऑप्शन हैं, तीसरा कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। Either your father will pick you up, या तो तुम्हें तुम्हारे फादर पिक कर लेंगे, और you will get a ride home, या फिर तुम अपने दोस्त या फिर तुम घर चले जाओगे विद अ फ्रेंड, अपने दोस्त के साथ राइड पे, राइड से घर चले जाओगे। यानी इसमें आपके पास दो ही ऑप्शंस होते हैं और आप उन्हीं पे फोकस करते हैं, उन्हीं पे एम्फोसिस करते हैं, आपके पास तीसरा कोई ऑप्शन नहीं होता, आपके पास दो चीज़ों के दरमियान में ही चॉइस होती है। उसके बाद है नीदर और नॉर, ये भी इसी तरह जैसे ईदर और है ना, इसमें दो चीज़ों की बात हो रही है तो नीदर नॉर में भी दो ही चीज़ों की बात होगी, बट यहाँ पे आपने क्या देखना है, इसमें हम दो चीज़ों के या दो पॉइंट्स जो भी हैं उनमें नेगेटिविटी शो कर रहे होते हैं, यानी इनकार कर रहे होते हैं, उसमें हम नॉट यूज़ कर रहे होते हैं। We use neither or nor to negate two options, यानी कि जो दो ऑप्शंस हैं उसमें हम क्या कर रहे हैं, हम उससे निगेट कर रहे हैं, यानी कि इनकार शो कर रहे हैं। For example, I have neither the time, मेरे पास टाइम भी नहीं है, नॉर द पेशेंस, ना ही सब्र है, फॉर सिली टीवी प्रोग्राम्स, फजूल के टीवी के प्रोग्राम्स देखने के लिए। जैसे कि अगर आप नॉर्मली कहें आई डोंट हैव टाइम, मेरे पास टाइम नहीं है, and I don't have patience, और मेरे पास पेशेंस भी नहीं है, तो ये सेंटेंस थोड़ा सा अजीब सा लगता है और उतना एम्फेटिक नहीं है, यानी आप नहीं पता लग रहा कि हम किस बात पे जोर दे रहे हैं, हम नॉर्मली दो बातें बता रहे हैं। लेकिन जब हम कहते हैं I have neither the time, कि ना तो मेरे पास टाइम है और ना ही मेरे पास पेशेंस है टीवी के फजूल प्रोग्राम देखने के लिए। इसी तरह हम कहते हैं neither Jameel nor Malik enjoys playing basketball. यहाँ पे अब हम दो लोगों के बारे में बात करें कि दोनों ही को पसंद नहीं है, ना ही मतलब दोनों ही नहीं इंजॉय करते बास्केटबॉल खेलना। अगर हम नॉर्मली कहते तो हम कहते Jameel and Malik both do not enjoy playing basketball, तो ये फिर नॉर्मल सी बात होती है, इस पर कोई जोर नहीं था। उसके बाद है नीदर डज ही अंडरस्टैंड, ना ही वो समझता है, नॉर डज ही केयर, ना ही उसको किसी चीज़ की फ़िक्र है। और अगर हम नॉर्मली कहते हैं तो हम यूँ कहते हैं he does not understand and he does not care, तो ये इतना एम्फेटिक नहीं शो हो रहा है, इससे इतनी अच्छी मतलब हमें समझ नहीं आ रही, मतलब नॉर्मली सी बात हो रही है, नॉर्मल सी। लेकिन जब हम नीदर और नॉर को यूज़ करेंगे ना तो हमें पता लग जाएगा कि हम दो चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं और दोनों में ही हम कह रहे हैं कि ना ही मुझे ये पसंद है, ना ही मुझे वो पसंद है, ना ही मुझे ये खाना है, ना ही मुझे वो खाना है, यानी दोनों चीज़ों से ही हम इनकार कर रहे हैं।
अब यहाँ पे नोट देखिए, Note that when neither and nor begin two independent clauses, यानी कि जब हम neither और nor को यूज़ करते हैं टू इंडिपेंडेंट क्लॉजेज को जोड़ने के लिए, we must use negative inversion. ये आपको पहले भी बताया था कि नेगेटिव इन्वर्जन ये होता है कि नॉर्मली जब हम सेंटेंस लिखते हैं तो पहले सब्जेक्ट होता है, उसके बाद ऑक्सिलरी वर्ब होता है, यानी इज़ एम आर जो होते हैं वॉज वर, ये आपके पास ऑक्सिलरी वर्ब होते हैं, इसको आप हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं। आ, मतलब नॉर्मली हम यूज़ करते हैं कि सब्जेक्ट और उसके बाद ऑक्सिलरी वर्ब, लेकिन जब हम इन्वर्जन करते हैं ना, नेगेटिव इन्वर्जन, तो हम क्या करते हैं, ऑक्सिलरी वर्ब जो है वो पहले यूज़ करते हैं और उसके बाद हम सब्जेक्ट को लिखते हैं। तो यहाँ पे जो हमने लास्ट पढ़ी है ना सेंटेंस पढ़ा है, neither does she he understand, इसमें तो हमने बात सीधी मतलब कि डज हमने पहले लगा दिया, उसके बाद ही लगा दिया है और उसके बाद हमने अंडरस्टैंड लिखा है। इसी तरह नॉट डज ही केयर, आपने जो ऑक्सिलरी वर्ब है ना डज, वो हमने पहले लगाया और उसके बाद सब्जेक्ट लगाया। ये होती है नेगेटिव इन्वर्जन, यानी कि सब्जेक्ट बाद में आएगा और जो आपके पास ऑक्सिलरी वर्ब है ना वो आपके पास पहले आ जाता है। जब आप neither और nor इंडिपेंडेंट क्लॉजेस के साथ यूज़ करते हैं, यानी स्टार्ट में उनकी यूज़ करते हैं, तो आप इसको नेगेटिव इन्वर्जन कर देते हैं। उसके बाद आया not on, not और बट, ये भी आपके पास पेयर में यूज़ होंगे। We use not but to express a contradiction, negating the first option while emphasizing the second. ये भी इजी सा है। आपने इसमें क्या करना है कि कंट्राडिक्शन शो हो रही होती है, यानी कि जब दो बातें बिल्कुल अपोजिट होती हैं, पहली बात के दूसरी बात जो है वो पहली बात के बिल्कुल अपोजिट होती है। और इसमें हम क्या करते हैं कि जो पहली बात है उसमें हम नेगेट कर रहे होते हैं, यानी कि उसमें हम नॉट यूज़ कर रहे होते हैं, और दूसरी बात पे हम एम्फेसिस कर रहे होते हैं। For example, he is not happy but thrilled, यानी कि वो सिर्फ खुश नहीं है बल्कि पुरजोश है। थ्रिल्ड का मतलब होता है पुरजोश होना। शी डिड नॉट लाइक, वो पसंद नहीं करती, but loved her new earrings, बल्कि अपने न्यू इयरिंग्स के साथ प्यार करती है, यानी बहुत ही ज़्यादा उसको पसंद है। Not just one friend turn up to help but the entire team arrived. जैसे आपसे कोई पूछ रहा हो कि क्या तुम मुश्किल सिचुएशन में थे और क्या वो तुम तुम्हारा कोई फ्रेंड तुम्हारी हेल्प करने आया, तो आप उसे कहें नहीं मेरा एक फ्रेंड हेल्प करने नहीं आया बल्कि पूरी टीम ही आई थी। तो इसमें आप क्या कह रहे हैं, पहली जो बात है उसमें आप निगेट कर रहे हैं बात से, उसमें नॉट यूज़ कर रहे हैं, और जो दूसरी बात है ना, जो सेकंड पे आप बात कर रहे हैं उसमें आप क्या करते हैं, उसमें उस बात पे आप फोर्स कर रहे होते हैं, एम्फोसिस दे रहे होते हैं, यानी कि एक दोस्त हेल्प करने नहीं आया बल्कि कि पूरी की पूरी टीम मेरी हेल्प करने आई थी। उसके बाद नेक्स्ट जो पेयर है that is not only but also. या आप एक यूज़ करते हैं जब आप किसी एडिशनल एलिमेंट के लिए जब आप सेंटेंस में डाल रहे हो, और स्पेशली उस वक्त जब आपके पास कोई सरप्राइजिंग चीज़ हो और वो जो पढ़ने वाले को पता है, यानी कि बोलने वाले को या पढ़ने वाले को पता है कि जो दूसरा काम हो रहा है, जो एडिशनल चीज़ हमने डाली है वो बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग है, मतलब हमें उम्मीद नहीं थी कि वो होगा बट ऐसा हुआ।
आप एग्जांपल देखिए, the house is not only large but also cosy. घर सिर्फ बड़ा ही नहीं बल्कि कोजी भी है, यानी कि कंफर्टेबल भी है। अब यहाँ पे जो स्पीकर है, जो बोल रहा है, वो बिलीव करता है कि जो घर है, बड़े घर होते हैं वो कोजी नहीं होते, यानी कि कंफर्टेबल नहीं होते। बट अब जब वो देख रहा है और वो बोल रहा है कि घर बड़ा भी है और कंफर्टेबल भी है। इसी तरह सेकंड सेंटेंस देखिए, she not only clean her room, उसने ना सिर्फ अपना कमरा साफ़ किया but she also wash the dishes, बल्कि उसने बर्तन भी धो दिए। यानी कि आप एक ऐसी लड़की के बारे में बात करें, एक ऐसे बंदे के बारे में के बारे में बारे में बात कर रहे हैं जैसे आपको कोई उम्मीद नहीं थी कि वो कमरा भी साफ़ कर देगा और बर्तन भी धो देगा, बट उसने ऐसा किया तो यू आर सरप्राइज, आप हैरान हैं कि उसने ऐसे कैसे कर दिया। Not only is she an award winning singer, वो सिर्फ अवार्ड विनिंग सिंगर ही नहीं है, but she also runs track, बल्कि वो ट्रैक भी रन करती है। अब यहाँ पे स्पीकर को, यानी जो बंदा ये बोल रहा है, उसको हैरत है कि अब एक लड़की जो कि सिंगर है वो ट्रैक कैसे चला सकती है, तो इसलिए वो हैरान है, सरप्राइज़ हो रहा है। तो इसलिए उसने जो कंजक्शन यूज़ किया that is not only but also, यानी कि ये कंजंक्शन आप तब यूज़ करते हैं जब आपने सेकंड वाले पॉइंट पे ना जोर देना होता है और आप हैरान हो रहे होते हैं कि ये कैसे हो सकता है। अब इसमें भी जो इम्पोर्टेंट नोट है वो यही है कि जब आप not only को स्टार्टिंग में यूज़ करेंगे ना, इंडिपेंडेंट क्लॉजेस के स्टार्ट में यूज़ करेंगे, तो आपने इसको नेगेटिव इन्वर्जन में कन्वर्ट कर देना, यानी कि आपने उसमें इन्वर्जन कर देनी है। वही बात, यानी कि ऑक्सिलरी वर्ब आपने पहले यूज़ करना है और उसके बाद सब्जेक्ट आपने बाद में यूज़ करना है। जैसे कि आपके पास थर्ड वाला सेंटेंस है, not only is she an award winning singer, आपने इस पहले लगाया और शी आपने बाद में लगाया। इसी तरह but she also runs track, और बट और ऑल्सो के दरमियान में आपके पास आ जाएगा आपका सब्जेक्ट। उसके बाद जो नेक्स्ट पेयर है that is just as और सो, यानी कि ये आप कब यूज़ करते हैं, we just we use just as so to indicate that the two elements being joined are similar, कि जो दो चीज़ें हम जॉइन कर रहे हैं, जो दो एलिमेंट्स हैं वो दोनों ही सिमिलर हैं। Usually just as begins an independent clause, इसमें क्या होता है कि आप जस्ट भी इंडिपेंडेंट क्लॉजेस के स्टार्ट में लगाते हैं और जो सो है वो भी आप इंडिपेंडेंट क्लॉजेस के ही स्टार्ट में लगाते हैं। लेकिन ज़्यादातर क्या होता है, the clause after so should be inverted, जो क्लॉज है ना सो वाला, उसको आपने इन्वर्ट कर देना है। For example just as I love films, कि जैसे कि मैं फिल्म्स देखना पसंद करता हूँ, so does my brother love sport, इसी तरह मेरा भाई स्पोर्ट्स को पसंद करता है। Just as American loves baseball so do Europeans love soccer, इसमें आपने जो सो वाला है उसको आपने इन्वर्ट कर दिया, ऊपर में भी आपने सो के बाद डज लगाया, उसके बाद आपने सब्जेक्ट लगाया।
Just as French is spoken in France, आप बता रहे हैं कि फ्रेंच फ्रांस में बोली जाती है, so is English spoken in England, English जो है वो इंग्लैंड में बोली जाती है, इसको भी आपने इन्वर्ट कर दिया। लेकिन यहाँ पे क्या चीज़ बताई जा रही है, it is also common specially in informal writing, कि आप जब इनफॉर्मल राइटिंग या बोलते हुए स्पीच के दौरान आप बोल रहे हैं तो उसमें आप क्या करते हैं, आप सो के बाद बेशक इन्वर्ट ना करें तो इट डजेंट मैटर। लेकिन जब आप फॉर्मल राइटिंग कर रहे हैं, प्रोफेशनली लिख रहे हैं या एग्ज़ाम में लिख रहे हैं, तो ये ज़रूरी है कि आप उसको इन्वर्ट कर दें। अब नीचे जो सेंटेंसेस हैं वो आपने इनफॉर्मल लिखे हैं या फिर आप कह सकते हैं आपने बोले हैं, तो आप सीधे सीधे लिख सकते हैं, जैसे just as I love films, जैसे मुझे फिल्म्स पसंद है, सो my brother love sport, इसी तरह मेरे भाई को स्पोर्ट्स पसंद है। Just as American love baseball so Europeans love soccer, इसी तरह यानी कि आप सीधे सीधे लिख सकते हैं। सो के बाद आप सब्जेक्ट लगा लें और उसके बाद आप वर्ब लगा लें। उसके बाद है वेदर और और, ये आपके पास लास्ट है। We use whether or to express doubt between two possible options. इसमें क्या होता है, आप दो ऑप्शंस के बारे में दरमियान में ना डाउट शो कर रहे होते हैं कि आया ये होगा या फिर वो हो जाएगा। Whether has the same meaning as if in this regard. अब यहाँ पे इफ़ का तो वैसे मतलब होता है अगर, लेकिन यहाँ पे आपके पास वेदर और इफ़ दोनों का ही सेम मीनिंग है। जैसे हम कहते हैं ना, आया वो आएगा या नहीं आएगा, या आया बारिश होगी या नहीं होगी, या चाहे तुम ये कर लो या फिर वो कर लो। इस तरह आप यहाँ सेंटेंसेस को देखिए, I don't know whether, मैं नहीं जानता, the whether the white paint or the green paint is better, कि वाइट पेंट बेहतर होगा या फिर ग्रीन पेंट बेहतर होगा। He is not sure whether he will be able to attend the game or not, वो उसे श्योर नहीं है, वो यकीन नहीं रखता या उसे पक्का नहीं पता कि वो गेम को अटेंड कर सकेगा या फिर नहीं। We use we also use whether or or to indicate that something will happen. अब हम वेदर और ऑर को तब भी यूज़ करते हैं जब हम कहते हैं कि कोई चीज़ होने वाली होगी। नो मैटर, इससे फ़र्क नहीं पड़ता विच चॉइस इज़ मेड, कि आप किन दो चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं। बस आप यूज़ करते हैं कब, जब आप कहें कि ये चीज़ होगी या होने के चांसेस हैं। Whether we stay home and eat a pizza, कि या तो हम घर पे रहें और पिज़्ज़ा खाएं, और we go out and watch a film, या फिर हम बाहर जाएं और फिर जो है जाते हैं और फिल्म देखते हैं। I am sure, मुझे यकीन है, we will have a good time, मुझे यकीन है कि हमारा अच्छा टाइम ही गुजरेगा। I am going to help you, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा, whether you like it or not, बेशक तुम्हें पसंद हो या ना हो, मैंने करनी है तो मतलब करनी है। उसके बाद है using correlative conjunctions parallel structure. अब यहाँ पे पैरेलल स्ट्रक्चर को अच्छे से समझ लें। पैरेलल स्ट्रक्चर का मतलब है कि आप जब correlative conjunction यूज़ कर रहे हैं तो उसके दोनों साइड पे ही आप जो वर्ड यूज़ कर रहे हैं या जो फ्रेज यूज़ कर रहे हैं वो इक्वल होना चाहिए। यानी कि एक अगर आप एडजेक्टिव यूज़ करें एक तरफ तो दूसरी साइड पे भी आपके पास एडजेक्टिव ही होना चाहिए। एक तरफ आप वर्बियल फ्रेज़ के बारे में बात करें तो दूसरी तरफ भी वर्बियल फ्रेज़ ही होना चाहिए। एग्जाम्पल देखिए, this house is both large and cosy, यानी कि ये घर बड़ा भी है और कोजी भी है। अब लार्ज और कोजी जो है आपके पास दोनों ही एडजेक्टिव्स हैं और हमने इनको ज्वाइन किया correlative conjunctions के साथ। फिर let's either go swimming or go shopping. Go swimming और गो शॉपिंग को हमने ज्वाइन किया और दोनों ही वर्ब फ्रेजेस हैं। इसी तरह either your father will pick you up or you will get a ride home with a friend. अब आपने दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ दिया है किसके साथ? either और और के साथ। Using correlative conjunctions to join non parallel structure is considered incorrect. लेकिन अगर आप इनका स्ट्रक्चर को सही नहीं करेंगे ना तो आपका आपकी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। जैसे कि it was a both a long movie and boring. अब आपने अ लॉन्ग मूवी ये आपके पास नाउन फ्रेज है, उसके बाद आप बोरिंग यूज़ करें जो आपके पास एडजेक्टिव है तो ये रॉन्ग हो जाएगा। इसी तरह नेक्स्ट स्टेटमेंट है I am not sure whether the white paint or painting in green would be better. अब एक तरफ आप यूज़ कर रहे हैं नाउन फ्रेज और दूसरी तरफ वर्ब फ्रेज यूज़ कर रहे हैं तो ये गलत हो जाता है। Either your father will pick you up or a friend. एक तरफ आप इंडिपेंडेंट क्लॉज यूज़ कर रहे हैं और दूसरी तरफ नाउन फ्रेज यूज़ कर रहे हैं तो ये दोनों ही गलत हो जाते हैं। आपने दोनों तरफ इक्वल ही बात करनी है, पैरेलल स्ट्रक्चर रखना है, यानी एक तरफ फ्रेज है तो जो सा फ्रेज है दूसरी तरफ भी फ्रेज ही होना चाहिए, एक तरफ इंडिपेंडेंट क्लॉज है तो दूसरी तरफ भी इंडिपेंडेंट क्लॉज ही होना चाहिए। लास्ट चीज़ पंक्चुएशन। आपने पंक्चुएशन कहाँ यूज़ करनी है? When we use a correlative conjunction to join two independent clauses we separate the two clauses with a comma. आपने जब टू इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को आपस में जोड़ना है ना और correlative conjunction के थ्रू जोड़ना है तो आपने इसमें कोमा यूज़ करना है। Either your father will pick you up or you will get a ride home with a friend. आपने अब दोनों इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ने से पहले जोड़ने और से पहले आपने बीच में कोमा लगा दिया। Not only is she an award winning singer, इसके बाद कोमा, उसके बाद आपने नेक्स्ट कंजक्शन लगानी है but she also runs track. She not only clean her room, इसके बाद कोमा, उसके बाद आप लगाएंगे next conjunction but she also wash the dishes. अभी आपने इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ा है तो आपने बीच में कोमा लगाया है, लेकिन जब आप बात करेंगे टू एलिमेंट्स जो कि ज्वाइन हो रहे हैं लेकिन वो इंडिपेंडेंट क्लॉज नहीं है तो आप कोमा नहीं लगाएंगे। This house is both large and cozy, ये घर ये घर बड़ा भी है और कंफर्टेबल भी है तो आपने यहाँ पे कोई कोमा नहीं यूज़ किया। I want to paint the house either white or green, तो यहाँ पे भी आपने कोई कोमा यूज़ नहीं करना। इस चीज़ को याद रखना है कि आपने कोमा वहीं पे यूज़ करना है जहाँ पे आप दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को correlative conjunction के थ्रू जोड़ रहे हैं। अगर आप फ्रेज़ की बात कर रहे हैं या दो वर्ड्स की बात कर रहे हैं तो आप वहाँ पे कोमा यूज़ नहीं करेंगे। This was the lecture for today. Thank you.